देश की जनता इस वक्त महंगाई से जूझ रही है। खाने की चीजों से लेकर तेल के दाम आसमान छू रहे हैं। इस दौर में उसे राहत की उम्मीद है, लेकिन अब तो आने वाले दिनों में उनकी परेशानी और बढ़ने वाली है, क्योंकि SBI और Moodys ने GDP ग्रोथ का अनुमान घटा दिया है, जिसका असर महंगाई पर भी देखने को मिलेगा। तो कितनी घटेगी GDP ग्रोथ, देखिए इस रिपोर्ट में। देश का विकास GDP पर निर्भर करता है। जब ये बढ़ती है तो अर्थव्यवस्था भी बढ़ती है, लेकिन देश में तो GDP लगातार लाल निशान पर जा रही है और अब तो SBI और Moodys ने भी ऐसे आंकड़े पेश किए हैं जिससे लोगों की चिंता और बढ़ेगी। SBI के चीफ इकोनॉमिस्ट सौम्यकांति घोष ने फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए GDP ग्रोथ अनुमान को घटा दिया है। पूरे साल के लिए इसे 7.5% से घटाकर 6.8% कर दिया है। घोष ने कहा कि GDP भले ही डबल डिजिट में रही है, लेकिन फिर भी ये बाजार की उम्मीदों से कम है। इसका सबसे बड़ा कारण मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ग्रोथ रही, जिसमें पहली तिमाही में 4.8% की मामूली बढ़ोतरी देखने को मिली। फर्स्ट क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर 2022 में ये 49% थी। कंस्ट्रक्शन में ग्रोथ रेट 16.8% रही, जो फर्स्ट क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर 2022 में 71.3% थी। इसके अलावा माइनिंग ग्रोथ 18% से घटकर 6.5% रह गई। वहीं Moodys इन्वेस्टर सर्विस ने भी फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए भारत के GDP अनुमान को घटा दिया है। फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए इसे 8.8% से घटाकर 7.7% और फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए 5.2% कर दिया है। Moodys ने इसका कारण बढ़ती ब्याज दर और Global Growth का धीमा होना बताया है। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने 2022-23 की अप्रैल जून तिमाही के GDP आंकड़े जारी किए थे, जिसके बाद SBI और Moodys ने अपना ग्रोथ अनुमान कम किया है। NSO के आंकड़ों के मुताबिक जून तिमाही में GDP ग्रोथ 13.5% रही। पिछले साल की समान तिमाही में ये 20.1% थी। पिछली तिमाही में GDP ग्रोथ रेट 4.1% थी। ये आंकड़े साफ बता रहे हैं कि कैसे लगातार देश का विकास घटता जा रहा है। अब इस गिरावट के बाद सवाल उठता है कि आखिरकार कैसे सुधरेंगे हालात। dblive ki report.